हो जा हो जा। Hello students, welcome to the channel Gyapan Academy. So आज के इस वीडियो में हम लोग चैप्टर वन जिसका नाम है प्रकाश का परावर्तन, उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करेंगे। और ठीक इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग इस चैप्टर को बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करेंगे। और अगर आप इस चैप्टर को अच्छे से नहीं पढ़े हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा। तो इसीलिए आपको ज़रूरी है कि पहले इस चैप्टर को पढ़िए अच्छे से, तब आप क्वेश्चन को कीजिए। और अगर आपको हमारे इस चैनल से जुड़ना है तो इस लिंक पर क्लिक कर कर आप आसानी से हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। और ये जो भी मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको समझाऊंगी, अगर उसका आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, आपको वहाँ पर आसानी से पीडीएफ फाइल मिल जाएगा। चलिए अब हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी, सीधा तथा बिंब से बड़ा पाया गया, वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए? क्वेश्चन है, प्रतिबिंब जो आपका बन रहा है वो आभासी बन रहा है, सीधा बन रहा है तथा बिंब से बड़ा बन रहा है, तो हमें ये बताना है कि वस्तु कहाँ पर होनी चाहिए। ठीक है, तो ऑप्शन है क मुख्य फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच, ख वक्रता केंद्र पर, ग वक्रता केंद्र से परे, घ दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच। ठीक है, तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच। यानी कि जब आप वस्तु को दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच रखेंगे तो उस वस्तु का प्रतिबिंब आपको मिलेगा आभासी, सीधा तथा बिंब से बड़ा। हम कर कर भी देख लेंगे, यहाँ पर अवतल दर्पण बनाएंगे, ये हो गया इसका मुख्य अक्ष, ये हो गया ध्रुव और ये हो गया फोकस और ये हो गया वक्रता केंद्र। यहाँ पर वस्तु को रख दीजिए। जब आप इसका प्रतिबिंब बनाएंगे तो किस तरह बनेगा, यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बन जाएगा। और ये जो प्रतिबिंब बना है ये सीधा है, आभासी है और बिंब से बड़ा है, तो इसीलिए इसका घ ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हो, आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है, तो संभवतः दर्पण है। कहने का मतलब ये है कि आप दर्पण के सामने खड़े हो रहे हैं तो आपका जो प्रतिबिंब बन रहा है वो हमेशा सीधा बन रहा है। तो बताइए दर्पण कौन सा दर्पण है? तो क है केवल समतल, ख है केवल उत्तल, ग है केवल अवतल और घ है या तो समतल तथा उत्तल। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा घ, या तो समतल तथा उत्तल।
आप हर रोज जिस शीशे में अपने चेहरे को देखते हैं वो होता है समतल दर्पण, तो उसमें तो हमेशा प्रतिबिंब सीधा दिखाई देता है ना, आपका चेहरा हमेशा सीधा दिखाई देता है। बिल्कुल उसी तरह उत्तल दर्पण में भी होता है, उसमें हमेशा सीधा प्रतिबिंब दिखाई देता है। तो इसका राइट आंसर घ हो जाएगा। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दर्पण द्वारा किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है, रियल इमेज। तो ऑप्शन है समतल दर्पण द्वारा, ख अवतल दर्पण द्वारा, ग उत्तल दर्पण द्वारा और घ तीनों प्रकार के दर्पणों द्वारा। तो जो आपका रियल इमेज मिलता है हमेशा अवतल दर्पण में मिलता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ख, अवतल दर्पण द्वारा, क्योंकि हमेशा अवतल दर्पण में वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, सिर्फ एक ही स्थिति में इसमें आभासी प्रतिबिंब बनता है, नहीं तो अवतल दर्पण में हमेशा वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन है, उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब होता है। उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, कैसा होता है? ऑप्शन है क काल्पनिक और उल्टा, ख काल्पनिक और सीधा, ग वास्तविक और उल्टा और घ वास्तविक और सीधा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा काल्पनिक और सीधा, यानी कि उत्तल दर्पण में जो आपका प्रतिबिंब बनता है वो हमेशा काल्पनिक और सीधा बनता है, तो ख उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, question number five. Question number five है, निम्नलिखित में से किस दर्पण द्वारा किसी वस्तु का आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है? आभासी प्रतिबिंब वर्चुअल इमेज प्राप्त किया जा सकता है। तो ऑप्शन है केवल समतल दर्पण में, ख ऑप्शन है केवल अवतल दर्पण में, ग है केवल उत्तल दर्पण में, घ है तीनों प्रकार के दर्पण में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा घ, तीनों प्रकार के दर्पण में, क्योंकि जो आभासी प्रतिबिंब बनता है वो समतल दर्पण में भी बनता है, अवतल दर्पण में भी बनता है और उत्तल दर्पण में भी बनता है। तो इसीलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा घ, तीनों प्रकार के दर्पणों द्वारा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक बिंदु स्रोत से समांतर किरण पुंज मिल सकता है? यानी कि एक बिंदु स्रोत उस दर्पण पर अगर हम एक बिंदु स्रोत से प्रकाश डालें उस दर्पण पर तो उससे हमें समांतर किरण पुंज मिले। तो ऑप्शन है क अवतल दर्पण द्वारा, ख उत्तल दर्पण द्वारा, ग दोनों, क एवं ख यानी कि अवतल और उत्तल, और घ है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा क, अवतल दर्पण द्वारा।
अवतल दर्पण में एक बिंदु स्रोत से आती जब प्रकाश किरणें टकरा कर जाती है तो वो एक दूसरे के समांतर होती है। मान लीजिए ये अवतल दर्पण है तो एक बिंदु स्रोत हो गया, इससे जब प्रकाश जाएगी, टकराएगी इस दर्पण पर, तो हमेशा एक दूसरे के समांतर होगी। ठीक है, तो इसीलिए इसमें समांतर किरण पुंज मिलता है। चलिए अब अब हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कहाँ पर स्थित होने से वस्तु का प्रतिबिंब अवतल दर्पण के फोकस पर बनता है। तो ऑप्शन है क फोकस पर, ख वक्रता केंद्र पर, ग ध्रुव पर, घ अनंत पर। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? घ अनंत पर। जब हम अनंत पर वस्तु को रखेंगे तो उसका प्रतिबिंब जो बनेगा वो फोकस पर बनेगा। ये हम पढ़ चुके हैं इस चैप्टर में ही, शायद पार्ट सिक्स सेवन में हम लोग ये पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आठवां आठ नंबर क्वेश्चन है कि मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है। जो मोटर गाड़ी के चालक के सामने जो दर्पण लगा रहता है वो कौन सा दर्पण लगा रहता है? ऑप्शन है समतल दर्पण, ख है उत्तल दर्पण, ग अवतल दर्पण, घ एक पतला लेंस। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ख उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, क्योंकि उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है ना वो छोटा बनता है, इसीलिए उसके चालक के सामने लगा रहता है ताकि पीछे का जितना भी क्षेत्र है वो उस दर्पण में दिख जाए। ठीक है, अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Question number nine. Question number nine है कि एक गोलीय दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब का आवर्धन ऋणात्मक है, तो इसका अर्थ यह है कि प्रतिबिंब क वस्तु से छोटा है, ख वस्तु से बड़ा है, ग सीधा है, घ उल्टा है। तो मैं ठीक इसके पहले वाले वीडियो में ही बताई हूँ कि जो आवर्धन का ऋणात्मक मान होता है वो हमें ये बताता है कि वस्तु उल्टा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा घ उल्टा। ठीक है, अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्वेश्चन है, वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब इनमें से किस दर्पण से प्राप्त होता है? वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब, तो ऑप्शन है समतल दर्पण से, ख अवतल दर्पण से, ग उत्तल दर्पण से और घ उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तल दर्पण से। उत्तल दर्पण में ही हमेशा वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो इसका सही आंसर सही आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण ग। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को समझे बहुत ही अच्छे तरीके से। तो आने वाले वीडियो में हम लोग बहुत जल्द न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।